नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में कवर करने वाले हैं बहुत एक इंपॉर्टेंट इशू कह सकते हैं कि सीलबंद कवर यानी Sealed Cover Report क्या होती है, इसके बारे में हम जानेंगे। बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। और पीडीएफ के लिए एक इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को स्टार्टिंग में दे देता हूं कि टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर सीधा ही टेलीग्राम पर आप टाइप करिए Self Study, आपको इस तरीके का आइकन नजर आएगा जिसमें लगभग 9900 के आसपास बच्चे जुड़े हुए हैं, तो आप सीधे जाकर वहां पर कनेक्ट हो सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए अभी क्या हुआ है, बिहार सरकार के खिलाफ बिहार सरकार के खिलाफ एक आपराधिक अपील की सुनवाई कर रहे थे। भारत के Chief Justice of India यानी एन वी रमन्ना जी जो थे वो सुनवाई कर रहे थे। बिहार सरकार के खिलाफ एक अपील डाली गई थी, आपराधिक अपील डाली गई थी। आ, तो यहाँ पर इनकी सुनवाई करते वक्त बिहार सरकार की तरफ से जो वकील केस लड़ रहे थे, तो उन वकील ने क्या किया, कोर्ट के अंदर एक सीलबंद कवर रिपोर्ट पेश कर दी। अब जब ये सीलबंद कवर रिपोर्ट पेश की तो चीफ जस्टिस India ने इसके ऊपर डांट लगा दी, कहते ये नहीं चलेगा। यहां पर जिस Sealed Cover Report आप जो पेश कर रहे हो वो बहुत रेयर केस होते हैं जहां पर इनको यूज किया जाता है, आप ऐसे ही हर जगह पर इसका यूज नहीं कर सकते। और साथ ही साथ एक और जगह भी यूज किया गया, केरल के अंदर एक चैनल है, न्यूज चैनल है, उस न्यूज चैनल का नाम है मीडिया वन। तो मीडिया वन को है जो वो केरल के अंदर या फिर कहें कि भारत के अंदर बैन कर दिया गया। अब जो बैन किया गया वहां पर उसकी रिपोर्ट को भी एक तरीके से सील बंद कवर रिपोर्ट, मतलब Sealed Cover Report ये पेश की गई थी। तो यहां पर बहुत सारे न्यायालयों के द्वारा सीलबंद कवर न्यायशास्त्र का यूज किया जा रहा है, जैसे कि राफेल राफेल फाइटर जेट समझौता हो गया 2018, बीसीसीआई सुधार मामला हो गया, भीमा कोरेगांव मामला हो गया। तो यहाँ पर यहाँ इन सब जगह पे सील बंद कवर न्यायशास्त्र का यूज किया गया। अब आपके दिमाग में सवाल तो उठ रहा होगा, सर यूज तो कर रहे हैं लेकिन होता क्या है ये तो बता दो, फिर आगे बताना क्या। भाई सिंपल सी बात है, इसका क्या मतलब है मैं समझाता हूँ। समझो आपने ए है आप, ठीक है, और ये बी है, ये सरकार मान लेते हैं, ये आप हैं। आपने कोई काम कर दिया ऐसा जैसे कोई आपराधिक काम कर दिया हो, ठीक है, आप गए भैया कोर्ट में, कोर्ट में चले गए ये सारी चीजें, ठीक है, आपने कोई आपराधिक मामला कर दिया, आप भले ही आप गिल्टी हो, समझो ऐसे समझो आप गिल्टी हो गए, आपने कोई आपराधिक आपराधिक काम कर दिया होगा बिहार सरकार के या सरकार के खिलाफ, बिहार क्या बिहार लिखा हुआ तो ये याद आ रहा है, तो सरकार के खिलाफ, तो कोर्ट में गए, कोर्ट में केस चल रहा है, तो सरकार ने अपनी रिपोर्ट पेश की। भाई आप भी जानना चाहोगे सरकार कहना क्या चाहती है, भाई मैंने क्या किया है, मेरी तरफ सरकार की तरफ से क्या क्या इल्जाम लगाए जा रहे हैं। लेकिन सरकार ने ये जो Sealed Cover Report पेश कर दी, Sealed Cover Report पेश करने का मतलब है कि आपको नहीं बताया जाएगा कुछ भी, भैया आपको नहीं बताया जाएगा कुछ भी, या फिर पब्लिक डिस्क्लोज, पब्लिक में डिस्क्लोज किया ही नहीं जाएगा, ये किसी भी को भी नहीं बताएगा, सिर्फ जिन्होंने रिपोर्ट पेश की और जिनके पास जारी है, जो न्याय जो जज हो गए उन, उनको ही, बस उनको ही पता होने वाला है कि इस रिपोर्ट के अंदर क्या है। अब इस रिपोर्ट के अंदर कुछ ऐसी चीजें हो गई जिसमें आप गिल्टी हो गए, अगर आप थे भी नहीं, आपको पाया गया आप गिल्टी हो और आप कहते रहे कि नहीं मुझे तो बताओ, अरे कोर्ट ने कहा कि नहीं बता सकते क्योंकि ये Sealed Cover Report है, इसके अंदर हम डिस्क्लोज कर नहीं सकते। अब डिस्क्लोज कर नहीं सकते तो आपको लगेगा यार ये तो मेरे साथ अन्याय हो रहा है, मुझे तो बताया ही नहीं किसी ने कि क्या प्रस्तुत किया है सरकार ने, कहीं झूठ बोल दिया हो या फिर कुछ भी ऐसा उल्टे सीधी चीजें ला के रख दी हो जिसका मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। आप वहां पे चिल्लाते रह गए, लेकिन ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। फिर कोर्ट ने तो कहा कि आप गिल्टी हो क्योंकि सरकार ने Sealed Cover Report पेश की। तो यहां पर यह है Sealed Cover Report जिसके अंदर दूसरे के विपरीत पक्ष को कुछ भी नहीं या फिर कहीं पब्लिक में डिस्क्लोज तक नहीं किया जाता कि भी क्या पेश किया गया है। आप देखेंगे राफेल डील के अंदर क्या हुआ था, बोलने दिया, बोलने दिया गया था, ये सिर्फ और सिर्फ हाई कोर्ट या मतलब कि SupremeCourt को ही पता होगा कि इस डील के अंदर क्या है, किसी और को हम बता ही नहीं सकते क्योंकि गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट समझौता हुआ है और बाहर किसी पब्लिक में डिस्क्लोज नहीं कर सकते हम इस चीज को, क्योंकि ये जो जो राफेल डील का समझौता है दो सरकारों के बीच में है, ये बाहर बताना ये एक तरीके से उस समझौता का उल्लंघन होगा। ये SupremeCourt को बताया गया और SupremeCourt को जब बताया गया तो वो वही वो विवश थे क्योंकि यहाँ पर सील कवर न्यायशास्त्र का यूज किया गया था, वो भी पब्लिक डिस्क्लोज नहीं कर सकते थे यहाँ पर। तो ये होती है Sealed Cover Report. तो थोड़ा बहुत हम इसके बारे में जान लेते हैं कि देखिए सर्वोच्च न्यायालय या फिर कभी-कभी निचली अदालतों द्वारा ये इस्तेमाल की जाने वाली एक ऐसी प्रथा है, ठीक है, जिसके तहत क्या होता है, सरकारी एजेंसियों से सीलबंद लिफाफों की जानकारी मांगी जाती है और ये एक्सेप्ट किया जाता है कि केवल न्यायाधीश यानी जज को ही इस सूचना उनको ही ये मिलने वाली है। ओके, अब यहां पर सीलबंद कवर के लिए देखो कोई कानून नहीं है, कोई स्पेसिफिक कानून डिफाइन नहीं किया हुआ। यहां पर सर्वोच्च न्यायालय जो SupremeCourt है वो इसको यूज कैसे करता है, तो सर्वो SupremeCourt के द्वारा एक ऑर्डर दिया गया था, ऑर्डर नंबर 13, और उस ऑर्डर नंबर 13 के रूल नंबर 7 ये एक चीज हो गई। और 870 मतलब कि 1872 में, 1872 के अंदर भारतीय साक्ष्य अधिनियम यानी इंडियन एविडेंस एक्ट 1872 के तहत इसकी Section 123 ये जो है इसका यूज कर सकते हैं, इस पावर का यूज कर सकते हैं SupremeCourt. अच्छा, SupremeCourt यूज कर सकता है। यहाँ पर अभी तक आपने इन दोनों अंदर ये दो पॉइंट आप देखें तो इन दोनों पॉइंट के अंदर बात की गई है सिर्फ और सिर्फ SupremeCourt या कोर्ट की बात की गई है, कहीं पर भी सरकार की बात नहीं हुई है। लेकिन अगर आप यहां पर बात करें तो सरकार ने सरकार ने सीलबंद कवर रिपोर्ट पेश की है, यानी कोर्ट भी यूज कर सकता है और गवर्नमेंट भी यूज कर सकती है। अलग अलग चीजें हैं, ध्यान रखना इस चीज को। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि दोनों ही है, गवर्नमेंट अलग है यहां पर, सरकार अलग है और जुडिक्शन मतलब कहें कि न्यायालय अलग है, तो दोनों ये यूज कर सकते हैं। और बात हो रही है सीलबंद कवर न्यायशास्त्र की, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के अधिकार को बताया गया है यहाँ पर। और दो तरीके से यूज कर सकता है सुप्रीम कोर्ट, यानी कि दो तरीके से उसे पावर मिलती है। एक तो सुप्रीम कोर्ट का खुद का ऑर्डर है, ऑर्डर नंबर 13, उसका रूल नंबर 7 है, एक तो ये, और दूसरा है भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872, जिसके सेक्शन नंबर 123 के अंदर ये पावर दी गई है सुप्रीम कोर्ट को। अब दोनों को एक एक करके समझ लेते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के आदेश नंबर थर्टीन और इसका 13 का रूल नंबर 7, इसमें क्या है? इसमें यह बोला गया है कि अगर जो मुख्य न्यायाधीश हैं या फिर और भी जो अदालत हैं वो कुछ सूचनाओं को सीलबंद लिफाफे में रखने के निर्देश देते हैं, जिसमें क्या होता है कि बहुत ज़्यादा गोपनीयता प्रकृति के होते हैं, यानी उनको सीक्रेट रखना ही रखना ज़्यादा जरूरी है, भाई पब्लिक को वो चीज़ नहीं बता सकते हम। और या फिर एक तो ये हो गई, साथ ही साथ भाई कोई क्रिमिनल मामला है, अभी देखो ये जो बिहार सरकार के खिलाफ है ये तो क्रिमिनल मामला है, तो यहाँ पर किसी पक्ष को भी, यानी जो दूसरा पक्ष लड़ रहा है केस, उसको भी ये जानकारी नहीं प्रोवाइड करवाई जाएगी यहाँ पर कि भाई उस सीलबंद कवर में क्या आया हुआ है। तो ये इस इस सेक्शन के तहत, इस नियम के तहत सुप्रीम कोर्ट को पावर मिलती है। ओके, अब क्या सुप्रीम कोर्ट चाहे तो दूसरे को बता सकती है? बेशक बता सकती है। भाई चीफ जस्टिस ये आदेश दें कि हाँ अब यहां पर जो विपरीत पक्ष हैं ये चाहें तो वो एक्सेस कर सकते हैं, अगर ये बोलेंगे कोई एक्सेस नहीं कर सकते तो वो एक्सेस भी नहीं कर सकते, उनकी अनुमति चलेगी यहां पर। क्लियर। और इसमें यह भी उल्लेख किया गया है कि जो सूचना को गोपनीयता में रखा जा सकता है उसको रखा जाएगा वहां पर, मतलब कि जनता के हित में मतलब नहीं माना जाएगा कि वो पब्लिक के इतना उनके लिए इंटरेस्ट में नहीं है, पब्लिक इंटरेस्ट में इतना नहीं है, तो उसको गोपनीयता में रखा जा रहा है वहां पर। अब यहां पर 1872 ये भारतीय साक्ष्य अधिनियम सेक्शन 123 ये क्या कहते हैं? इसके तहत ये है कि जो भी अपने देश के अंदर जो सरकार के अंदर जो भी मामले हुए हैं और ऐसे मामले हैं जिनको बाहर अप्रकाशित दस्तावेज जिनको कभी बाहर लाया नहीं गया, जिनको बाहर मतलब कि जनता को नहीं बताया गया, और वहां पर उसकी रक्षा करने वाले जो सरकारी अधिकारी हैं उनके ऊपर कोई प्रेशर नहीं डाल सकते कि आप वो दस्तावेज पब्लिक के अंदर लाइए, उनको कोई मजबूर नहीं कर सकता। और साथ ही साथ ये जो सेक्शन नंबर 123 जो है वो पावर देता है कि जहां गोपनीयता और विश्वास के तहत जानकारी मांगी जा सकती है, और ऐसी जानकारी मांगी जा सकती है अगर वो पब्लिक डोमेन में आ गई तो उससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। और ये जो जानकारी होती है वो किसके अंदर होती है? देखिए पुलिस केस डायरी का हिस्सा होता है ये, उसकी डिटेलिंग होती है ना पुलिस डायरी की, तो वो गोपनीयता के तहत, विश्वास के तहत जो वो जो सुप्रीम कोर्ट है वो मांग सकती है। और क्यों मांग सकती है? क्योंकि अगर ये पब्लिक डोमेन में चली गई तो इससे दिक्कत हो जाएगी। तो ओके, ये दोनों नियम आपको समझ में आ गए होंगे। अब समझो जरा इससे प्रॉब्लम क्या हो रही है, सील बंद कवर न्यायशास्त्र से जो रिलेटेड इशू हैं वो क्या हो रहे हैं। देखियो इससे एक तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो रही है पारदर्शिता और जवाबदेही के सिद्धांतों के खिलाफ। भाई आपके मैंने जैसे मैंने बताया आपने कोई अपराध नहीं किया हो या फिर आपको ऐसे अंदर आ, मतलब समझो कि आपराधिक मामले में आप फंस गए हो और जो कहीं की गवर्नमेंट है, जो गवर्नमेंट है वो आप दोनों के बीच में कोई कहा सुनी चल रही है और ये मामला जो वो कोर्ट के अंदर गया हुआ है, तो कोर्ट जो है, कोर्ट को ये जो गवर्नमेंट अपनी रिपोर्ट पेश करती है वो तो सीलबंद कवर के अंदर पेश करती, तो जिससे आपको पता ही नहीं चला कि कोर्ट और गवर्नमेंट के बीच में क्या बात हुई और आपको इसके अंदर सजा सुना दी जाए या आपके खिलाफ कोई फैसला सुना दिया जाए। आप कहेंगे कि मुझे तो कुछ बताया ही नहीं, तो कोर्ट का जवाब आएगा कि भाई नहीं बता सकते क्योंकि ये Sealed Cover Report है, हमने उसकी उस पावर का यूज कर लिया। अब वहां पर एक तरीके से ट्रांसपेरेंसी घट जाती है कोर्ट की, अब जो अकाउंटेबिलिटी होती है कोर्ट की वो घट जाती है, लोगों का कहीं ना कहीं उसके ऊपर से विश्वास उठने लग जाता है। तो ये ओपन जो अदालत है ना, ओपन अदालत है, ये उसके यानी ओपन कोर्ट है उसके विरुद्ध है। यही बात एनवी रमन्ना जी ने बोली कि आप जो ये Sealed Cover Report पेश की है ना, जो ओपन कोर्ट है उसके विरुद्ध है, क्योंकि हम यहाँ सार्वजनिक हित की बात कर रहे होते हैं। लेकिन कोई एक ऐसा मामला जैसे भाई माना चलो राफेल डील होगी, वो तो दो गवर्नमेंट गवर्नमेंट का हिस्सा हो गया, वहां पर हम पब्लिक को डिस्क्लोज, पब्लिक के हर चीज नहीं बता सकते हैं और ऑब्वियसली वो चीज नहीं बताई जानी चाहिए। तो लेकिन कुछ ऐसी चीजें जहां पर अगर मौलिक अधिकार शामिल हो जाते हैं, अगर किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन उल्लंघन हुआ है, शोषण हुआ है उसके मौलिक अधिकारों का, तो ऐसे चीजों को तो दोनों पक्षों को बताया जाना चाहिए। भाई एक तो गवर्नमेंट को भी बताना जाना चाहिए कि भाई ये मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, और यहाँ पर इसको भी बताया जाना कि तुम्हारे मौलिक अधिकारों का उल्लंघन किया गया। तो यहाँ पर ये जो रिपोर्ट है वो तो दोनों के बीच में साझा की जानी चाहिए। लेकिन मीडिया वन जो चैनल है वो जो केरल का है वो उसका बंद किया गया, एक ना कहीं ना कहीं उसके जो फंडामेंटल राइट है उसका उल्लंघन हुआ वहां पर। अब वो अलग चीज है, गवर्नमेंट ने ये बोला कि यहाँ पर कुछ ऐसी चीजें इसके द्वारा प्रस्तुत की गई हैं जिससे देश की सिक्योरिटी, उसके जो देश के जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है बाहर जा रही हैं, उससे खतरा बना है। तो यहाँ पर ये जो गवर्नमेंट का मत उन्होंने छोटा मोटा अपना रखा भी है यहाँ पर, क्लियर। तो कहीं ना कहीं बोला गया कि अगर मौलिक अधिकार शामिल हो जाए तो वहां पर ये दोनों चीजें बतानी जरूरी होंगी दोनों पक्षों को। अब आगे चलते हैं, देखिए दलीलों का दायरा कम करना, इसका मतलब होता है कि अब देखिए जो अदालत होते हैं ना, अगर उन्होंने इस पावर का यूज किया, Sealed Cover Report का यूज कर लिया, तो वो अपनी इच्छा से, अपनी इच्छा से क्या कह सकते हैं कि आ, दलील नहीं हो पाएंगी, वो अपनी इच्छा से फैसला सुना देंगे अपनी मर्जी का, मनमानी तरीके से। तो एक ना एक तरीके से देखा जाए तो बायसनेस बढ़ जाती है वहां पर। अब देखो, अब भी कोई जो न्यायाधीश होते हैं ना, जो जज होते हैं, वो कोई फैसला सुनाते हैं तो उनको कोई तर्क देना पड़ता है, कोई रीजन बताना पड़ता है कि उन्होंने क्यों फैसला सुनाया। आपने मूवीज देखी होंगी, आपने सीरीज देखी होंगी, तो वो सारी चीजें वहां पर बताते हैं कि भाई इन गवाहों के मद्देनजर रखते हुए सारी चीजें वो बताई जाती हैं। लेकिन अगर वो बात आ जाए गोपनीयता के रूप में, अगर वो गोपनीयता रूप से प्रस्तुत की गई जानकारी है, तो वहां पर कोर्ट या जो जज होते हैं उनको वो तर्क या वो रीजन देने की जरूरत ही नहीं पड़ती। वहां पर वो सीधा फैसला सुनाएंगे कि हाँ ये चीजें हो गई, क्लियर। अब इसका विरोध इसलिए भी किया जा रहा है क्योंकि देखिए जो सरकार ने इस पावर का यूज किया है, जबकि वो उनके पास एक और वक्या मतलब कि एक अल्टरनेटिव चीज है जिसका यूज कर सकते हैं, जिसके कहते हैं कि कैमरे के समक्ष सुनवाई। जब ये जो चीज उपलब्ध है, जब सरकार इसका यूज कर सकती है, जो सरकार इसका यूज कर सकती है, तो वो क्यों क्यों सरकार को ऐसी पावर दी गई है जो वो sealed cover power, sealed cover report को यूज कर रही है? तो क्या ऐसी पावर दी जानी जरूरी है उनको?
दूसरी बात बोली गई है निष्पक्ष परीक्षण और न्याय निर्णय में बाधा, और यह भी तर्क दिया जाता है कि आरोपी पक्ष को ऐसे दस्तावेजों तक पहुंच प्रदान नहीं करना आ, उनके निष्पक्ष परीक्षण और न्याय निर्णयन के मार्ग में बाधा डालता है। भाई सिंपल सी बात है कि आपने कोई केस डाल रखा है, आपको अपराधी मतलब मान रखा है और आपको ही वो दस्तावेज नहीं दिखा रहे हैं कि क्यों माना गया है जो गवर्नमेंट ने रिपोर्ट पेश की है, तो एक तरीके से निष्पक्ष जांच नहीं हुई वहां पर, आपको सही ढंग से न्याय नहीं मिला वहां पर, तो ये प्रॉब्लम आती है इससे। ओके, अब एक जैसे ही बोला गया कि मनमानी प्रकृति है, देखिए सील बंद कवर जो अलग अलग जो जजेस हैं उनके ऊपर डिपेंड करता है वो उसे कैसे लेते हैं। सामान्य अभ्यास के बजाय वो किसी विशेष यानी पर्सनल बिंदु को लेकर इसका यूज कर लेते हैं, जिससे इस अभ्यास को एक तरीके से मनमाना बनाता है। ओके, अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का क्या कहना है इस चीज को लेकर, देखिए सुप्रीम कोर्ट का ये कहना है कि उन्होंने इस चीज को कहाँ से लिया है कि मॉडर्न डेंटल कॉलेज बनाम मध्य प्रदेश राज्य 2016 केस हुआ था, जिसमें जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने क्या किया, इजराइल का जो सुप्रीम कोर्ट है और इजराइल के जो सुप्रीम कोर्ट के जो रिटायर्ड जज हैं चीफ जस्टिस अहरोन बराक, उन्होंने एक अनु अनुपातिकता अनुपातिकता का परीक्षण यानी यहाँ पर प्रोपोर्शनलिटी प्रोपोर्शनलिटी टेस्ट ये दिया था, इस प्रपोज किया था उन्होंने, तो इसको अडॉप्ट कर लिया सुप्रीम कोर्ट ने, जिसके अंदर बोला गया कि आप कॉन्स्टिट्यूशनल के जो राइट हैं वो कम कर सकते हैं, लेकिन वो एक सीमा तक कम कर सकते हैं, वो भी तब जब कॉन्स्टिट्यूशनल इसकी इजाजत देता है। ध्यान से सुनना उन्होंने क्या बोला, उन्होंने बोला कि संवैधानिक अधिकारों की एक सीमा संवैधानिक रूप से अनुमेय होगी, यानी आप कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के ऊपर लिमिट लिमिटेशन लिमिट लगा सकते हैं, वो भी कब, जब संवैधानिक यानी संविधान में उसके बारे में परमिशन दी गई हो तब, ठीक है। और जब आप उसके ऊपर लिमिटेशन लगा रहे हो तो उसको ऊपर आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा, जैसे कि इसे एक उचित उद्देश्य यानी आपका कोई पर्पस है वो डेफिनेट होना चाहिए कि आप उस पर उस पर्पस के लिए इसका यूज कर रहे हैं, वो बहुत एक रीजनेबल पर्पस होना चाहिए। ऐसे नहीं कि आप हर एक सिविल हर एक क्रिमिनल केस के अंदर इस चीज़ का यूज कर रहे हो। दूसरी तरीके से दू, दूसरा ये कि इस तरीके इस तरह की सीमा यानी जो आपने जो लिमिट लगाई है वो लागू करने के लिए जो आप तर्कसंगत रूप से उस उद्देश्य की पूर्ति से जुड़े हो, मतलब कि आप जो भी पर्पस है आपका, जो लिमिट लगाने के पीछे, जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के ऊपर आप जो लिमिट लगा रहे हो, जो वो उद्देश्य है, जो आप पर्पस प्राप्त करना चाहते हो और उसके आपने जो रीजन दिए हैं वो उससे कनेक्ट होने चाहिए। ऐसे नहीं कि आपने हवा सर पैर में बातें कर दी हो, हमने ऐसे ही लगा दिया वैसे लगा दिया, ऐसे नहीं, आपको वो डेफिनेट बताना होगा कि क्यों लगाया जा रहा है वहां पर, ठीक है। अब यहां पर जो भी ये उपाय किए गए हैं वो इसलिए आवश्यक हो कि भाई आपने जो लिमिट लगाई है जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के ऊपर, कोई भी आपको पर्पस लेना था, कोई भी आपको न्याय करना था, तो वहां पर तब करो कि उसके ऊपर कोई अल्टरनेटिव ना हो, यानी अगर आपके सामने कोई अल्टरनेटिव चॉइस है तो उसका यूज़ कर लो, लेकिन अगर अल्टरनेटिव चॉइस ना हो तब इस चीज़ का यूज़ किया जाना है। और अगला ये बोला जा रहा है कि देखिए उचित उद्देश्य यानी जो पर्पस है, जो सही पर्पस है उसको प्राप्त करने का जो इंपॉर्टेंट है, और संवैधानिक अधिकारों की जो सीमा यानी जो उसके ऊपर लिमिट निर्धारित करने के जो सामाजिक महत्व के बीच में एक उचित संबंध हो, यानी आपको एक बैलेंस बना के चलना है, आपको जो पर्पस जो अचीव करना है और साथ ही साथ जो आप लिमिट लगा रहे हो जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के भी, तो इनके बीच में एक आपको रिलेशन सही बना के चलना है। ऐसा नहीं है कि आपने लिमिट बहुत ज़्यादा लगा दी और आपका जो पर्पस है वो सही ढंग से भी नहीं निकल रहा, तो ये सब चीज़ें ध्यान रखनी है। साथ ही साथ ये बात बोली गई कि पी गोपाल कृष्णन बनाम केरल राज्य के मामले 2019 में फैसला सुनाया गया कि सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि जो आरोपी है, जैसे अभी आरोपी कौन है, आरोपी है गवर्नमेंट, Bihar Government, तो जैसे कि आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, जो कि जो Bihar Government आरोपी है तो वो दस्तावेज का खुलासा करे, संवैधानिक रूप से अनिवार्य है। भाई ये बात बोली गई थी कब, इस मामले के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर संवैधानिक रूप से अनिवार्य है, भले ही जांच जारी हो, क्योंकि जो दस्तावेज आएंगे सामने उससे क्या होगा, जांच में एक तरीके से सफलता मिल सकती है। ओके, अब यहाँ पर क्या इसका यूज किया गया था, एक बार यूज किया गया था। देखिए 2019 के अंदर आईएनएक्स मीडिया के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने जो ईडी है यानी इन्फोर्समेंट डायरेक्टर है, उन्होंने अपनी जो रिपोर्ट है वो सीलबंद लिफाफे में जमा करवा दी थी दिल्ली हाई कोर्ट के अंदर। अब दिल्ली हाई कोर्ट ने के अंदर जब ये रिपोर्ट जमा कराई गई तो दिल्ली हाई कोर्ट ने क्या किया, जो पूर्व केंद्रीय यानी यूनियन मिनिस्टर थे, फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर थे, उनको जमानत देने से मना कर दिया और SupremeCourt ने उसके ऊपर डांट लगाई कि भाई आप ये कर क्या रहे हो, क्योंकि इससे यहाँ पर सीलबंद रिपोर्ट आई थी तो कुछ बोल नहीं सकते थे, मतलब कि जो कोर्ट या कि जो वकील है वो बोल नहीं सकते थे। अब बोलें क्या, क्योंकि इस पावर का यूज़ कर लिया गया और इस पावर का यूज़ किया गया तो उनको जमानत देने से मना कर दिया गया। हाई कोर्ट ने, दिल्ली हाई कोर्ट ने मना कर दिया और यहाँ पर हाई कोर्ट ने जब मना किया तो यहाँ पर SupremeCourt है उन्होंने उसको डांट लगाई थी। तो ये सब चीज़ें इस तरीके से यूज़ की जाती हैं। अब आगे की राह क्या हो सकती है, देखिए जो कार्यपालिका है वो एक तरीके से जो भी काम कर रही है उसका न्यायिक समीक्षा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, यानी उसका जुडिशियल रिव्यू बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वो जो जुडिशियल रिव्यू होगा वो कार्यपालिका को जवाबदेह ठहराता है। और जो भी कार्यपालिका है, अभी कार्यपालिका कौन होती है, जैसे हमारे देश के अंदर देखो मैं आपको समझाता हूँ, ये एक ऐसे होता है, यहाँ पर जुडी ये होगी जुडिशियल जुडिशरी होगी, ये एग्जीक्यूटिव होगी, ये लेजिस्लेटिव होगी। लेजिस्लेटिव यानी लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव ये क्या है, एक तरीके से पार्लियामेंट है, ये समझो पार्लियामेंट है, यानी ये जो है वो कानून बनाने वाले हैं और ये कानून लागू करवाने वाले हैं और ये समीक्षा करने वाले हैं, ये चेक एंड बैलेंस बोलते हैं। इसकी पावर ज़्यादा नहीं है क्योंकि अगर ये ज़्यादा करेगा तो ये इसको हैंडल कर लेगा, अगर ये ज़्यादा ज़्यादा पावरफुल होगा तो लेजिस्लेचर इसको हैंडल कर लेगा। तो ये चेक एंड बैलेंस की चीज़ें चलती हैं। तो यहाँ पर एग्जीक्यूटिव ज़्यादा हावी हो रही है, यानी ये जो कार्यपालिका है ये हावी हो रही है। तो कह रहे हैं कि कार्यपालिका अपने कार्यों को जो भी उन्होंने काम किए हैं वो उनका जवाब दे, ठीक है, विशेष रूप से तब जब अगर मौलिक अधिकार जैसों की वहां पर आप कटौती करने की बात कर रहे हो।
और भारत का संविधान जो है वो कार्यपालिका यानी एग्जीक्यूटिव को ऐसे अधिकारों का उल्लंघन करने वाले मनमाने आदेश पारित करने की छूट नहीं देता है कि आपने कहा कि मैं तो मौलिक अधिकारों में कम करना चाहता हूं तो आप नहीं कर सकते हो। और दूसरी बात ये बात बोली गई है, अगर जुडिशरी ऐसे ही एक, एक तरीके से दर्शक बन के बैठा रहेगा जहां पर एग्जीक्यूटिव पावर कम कर रही है मौलिक अधिकारों की, तो वहां अगर वहां पर जुडिशरी एक तरीके से सिर्फ और सिर्फ दर्शक बन के बैठा रहेगा तो डेमोक्रेसी को खतरा आ जाता है इससे। साथ ही साथ जब किसी कार्रवाई पर मौलिक अधिकारों को कम करने का आरोप लगाया जाता है तो न्यायालय अनुपातिकता यानी प्रोपोर्शनैलिटी की दृष्टि से कार्रवाई की वैधता की जांच करने के लिए बाध्य होता है। देखिए फंडामेंटल राइट अगर का फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन होता है तो ये सबसे बड़ी जिम्मेदारी बनती है SupremeCourt की यानी court की कि वो इस चीज़ की रक्षा करे, वो उस चीज़ को ध्यान रखें। हाँ, कुछ चीज़ें ज़रूरी होती हैं कि उनके ऊपर court को इंटरफेयर नहीं कर सकता है, court खुद कहता है कि यहाँ पर इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, लेकिन हर जगह पर ऐसा नहीं हो सकता कि आप हर जगह जवाब देने लग जाएं कि हम यहाँ पर एंट्री नहीं करेंगे क्योंकि Sealed Cover Report आ गई है, ऐसा नहीं कर सकते आप। तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो आपका जो सेशन है वो आपको समझ में आया होगा, Sealed Cover Report क्या होती है और इससे रिलेटेड क्या-क्या इश्यूज़ हैं और इसको कैसे दूर किया जाना चाहिए या फिर इसका कैसे यूज़ किया जाना चाहिए। तो आपको अब समझ आया होगा तो मुझे कैसे बताएंगे, तो लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके और साथ ही साथ पीडीएफ जो है मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं और सीधे डाउनलोड कर सकते हैं आप पीडीएफ, मतलब कि टेलीग्राम पे टाइप कर लीजिए Self Study, और वीडियो को शेयर करना और चैनल को शेयर करना, मतलब शेयर भी कर सकते हैं चैनल को, तो वो मत भूलना, मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन उससे मिलता है। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you for watching this video.